विकास कंड जलालाबाद में चलाई जा रही दो गौशालाओं में से एक रूपापुर गौशाला में भीशन ठंड में दम तोड रहे गौवंश जिम्यदार लोग अपनी जिम्यदारियों से पल्ला जाड रहे हैं यहां उतर प्रदेश सरकार गौशालाओं को बहतर बनाने के लिए व्रहद इस्तर पर कारे कर रही है पर धरातल पर गौशालाओं में गौवंश भूके प्यासे बीमार होकर दम तोड रहे हैं शेत्र के किसान गौवंश से परिशान होकर रात दिन इस कड़कडाती ठंड में अपने खेतों को रखने के लिए रात दिन एक किये हुए हैं इसके बावजूद भी गौवंश के जुंड के जुंड आकर पल भर में फसल को तबहा कर देते हैं उनकी सुनने वाला कोई नहीं है वही सरकार द्वारा पोशित गौशालाओं में संबंदित ग्राम प्रधान और सेकेटरी की मिली भगत के चल दे गौवंश को समुचित व्यवस्थाई ना मिलने के कारण ज्यादातर गौवंश बीमार होकर दम तोड़ते नजर आ रहे हैं ऐसा ही एक मामला रूपापुर की गौशाला का है जहां गौशाला में 26 गौवंश बताये जाते हैं इनमें से कई बीमार हैं इनके इलाज का कोई उचित प्रबंद ना होने के कारण बीमार गौवंश दम तोड़ रहे हैं क्या कहा डाक्टर अच्छाए है और खिलाते हैं जो कर खर लाल चश्मा घर मत्रकाइक जाना पैचाना ब्रांट जो लाया है जोहरी सीजन में अपने ग्रागों के लिए एक खास तौफर आप लाल चश्मा घर पर जुनिंदा ब्रांड के चश्मों पर और फ्रेम पर अपाएं 10 नहीं, 20 नहीं, पूरे 50 प्रतीश्वत के जूट ये ओफर के वल से मिल समय तक के नहीं माने है तो आएगे लाल चश्मा घर और ठाएगे मोगे का भड़पूर फाइदा दिवाली में इस बार हम लोगों ने सबके लिए ब्रांड्स में अप्तू 50 परसंट डिसकाउंट किया है जितने भी अच्छे आपके ब्रांड्स हैं, रेबेन, वो सबकुश में आप अगर आएगे तो आपको काफी अच्छे आपस मिलेंगे, डिफरेंट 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 रॉपर्स हैं तो आप आके उसका लाब उठा सकते हैं